नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। special day में हम बात करेंगे प्रवासी भारतीय दिवस की। देश के विकास में प्रवासी भारतीयों के योगदान के महत्व को मान्यता देने और देश से जुड़ने के लिए भारत हर साल 9 जनवरी को Pravasi Divas मनाता है। इसकी शुरुआत उस वक्त से हुई जब 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से अपने वतन भारत लौटे थे। भारत में प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की शुरुआत साल 2003 में लक्ष्मीमल सिंघवी समिति के सिफारिश पर की गई थी। मौजूदा केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीयों को जोड़ने के लिए महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। सरकार का कोई भी प्रतिनिधि यदि किसी विदेश दौरे पर जाता है तो वो उस देश में रह रहे प्रवासी भारतीयों के बीच अवश्य जाते हैं। इससे प्रवासी भारतीयों के मन में अपनेपन की भावना जन्म लेती है और वे भारत की ओर आकर्षित होते हैं। भारतीय ब्रेन ड्रेन को ब्रेन गेन में बदलने के लिए भारत सरकार विदेश में बेहतर आर्थिक अवसरों की तलाश में जाने वाले कामगारों के लिए अधिकतम सुविधा और न्यूनतम असुविधा सुनिश्चित कराना चाहती है। प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन आयोजित करने का प्रमुख उद्देश्य प्रवासी भारतीय समुदाय की उपलब्धियों को मंच प्रदान कर उनको दुनिया के सामने लाना है। प्रवासी भारतीयों की भारत के प्रति सोच, भावना की अभिव्यक्ति, देशवासियों के साथ सकारात्मक बातचीत के लिए एक मंच उपलब्ध कराना, युवा पीढ़ी को प्रवासियों से जोड़ना और विदेश में रह रहे भारतीयों की कठिनाइयों को जानना और उन्हें दूर करने का प्रयास करना। चलिए अब आपको ये भी बताते हैं कि आखिर प्रवासी भारतीयों की वैश्विक स्थिति क्या है। खाड़ी देशों में करीब 8.5 मिलियन भारतीय रहते हैं, जो दुनिया में प्रवासियों का सबसे बड़ा केंद्र है। अरब प्रायद्वीप के भौगोलिक और ऐतिहासिक निकटता से भारतीयों के लिए एक सुविधाजनक स्थान बनाती है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की माने तो करीब 4 मिलियन भारतीय रहते हैं। यहाँ मैक्सिको के बाद भारतीयों का दूसरा सबसे अधिक केंद्र है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में साल 2020 के अंत में होने वाले राष्ट्रपति पद के चुनाव में प्रवासी भारतीयों की एक बड़ी भूमिका रही है। इसके अलावा Canada, United Kingdom, Malaysia, Mauritius, Sri Lanka, Singapore, Nepal समेत कई देशों में प्रवासी भारतीयों की बड़ी आबादी रहती है। प्रवासी भारतीय का अर्थ ऐसे नागरिकों से है जो भारत के बाहर रहते हैं और भारत के नागरिक हैं जो नागरिकता अधिनियम 1955 की धारा 7ए के दायरे में विदेशी भारतीय नागरिक कार्ड धारक है। आयकर अधिनियम के अनुसार कोई भी भारतीय नागरिक जो भारत के निवासी के रूप में मानदंडों को पूरा नहीं करता है वो भारत का निवासी नहीं है और उसे आयकर देने के लिए अनिवासी भारतीय माना जाता है। special day में आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।